राष्ट्रिया समण परिशत के सैकडू कारकरता के साथ राष्ट्रिया धक्ष आगरा के पूर्व सैनी के घर पहुचे जहां उन्होंने सांत वना दी इसी के साथ बिजीपी के जिला धक्ष को मुख्य मंत्री के नाम ग्यापन सौपा और अपनी मांगे रखी राष्ट्रिया समण परिशत के सैकडू कारकरता राष्ट्रिया धक्ष पंडित पंकज धवरईया के नितुत्त में आगरा पूर्व सैनी के घर पहुचे और सांत वना दी और आगरा के बिजीपी जिला धक्ष गिरिराज कुशवा को मुख्य मंत्री के नाम ग्यापन सौपा और अपनी मांग रखी की पीडित सैनिक की पत्नी को 15 लोगों ने फरजी SC-ST एक्ट लगा कर फैसले में रकम ना मिलने पर बौखला कर जला दिया मजिस्ट्रेट के सामने पीडित सैनिक की पत्नी ने अंतिम स्वास में अपरादियों का नाम मुझागर किया अभी अपरादी फरार है सभी राजनितिक दलो पर प्रश्श्ची ने लगाया कि आज देश के सैनिक और सैवर्णों का शोशन हो रहा है लेकिन मातर दलितों की राजनिती हो रही है राहुल गांधी से लेकर देश का कोई नेता यहां नहीं आया और ये बरदाश नहीं करे और पीडित परिवार के बच्चों को सैनिक इसकुल में भरती किया जाए इसी के साथ 50 लाख मुआवजा दिया जाए यदि जल्दी ये काला कानुन खत्म ना हुआ और परिवार की मांग पूरी नहीं हुई तो समन समाज SCHT Act के विरोध में पूर्वे की तरह भारत बं कि इसलिए आये कि हमें बड़ा कस्ट हुआ कि सैनिक की पत्नी की सरयाम जला के हत्या कर दी गई और आज कोई भी राजनेता नहीं बोला हम सरकार से मांग करते हैं कि इनकी पत्नी तो वापस आप नहीं कर पाएंगे पर लेकिन इनके बच्चों को आर्मी स्कूल में भेजा जाए सैनिक स्कूल में भेजा जाए और इनके परिवार को 50 लाग रुपया मुआवजा दिया जाए और SCST जैसे गंदे कानून को तुरंत अत्काल खतम किया जाए अन्यता सवर समाच उठकर एक बहुत बड़ा आंदूलन करेगा जैसे कि हम दो बार पूरे देश में कर करते हैं ऐसे कानून को तुरंत खतम किया जाए जो कि हम लोगों में मतभेद और हमें बांटने का प्रयास कर रहा है अधन्यवाद क्या सच है क्या जूट अब होगा जो सच वही खबर हम से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और देखते रहे हैं एचपियर निउस